फ्रेंड्स, smarteducation Academy की आज की क्लास में आप सभी का स्वागत है। देखिए, हम लोग transport geography को डिस्कस कर रहे हैं और आज हम लोग Network Analysis के टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। जो भी लोग ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन से संबंधित परीक्षाएं देते हैं जैसे UGC NET वगैरह, उन सभी के लिए ये जो Network Analysis का टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अक्सर यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो देखिए, Network Analysis के दो भाग हैं, एक तो सिंगल रूट की एनालिसिस और फिर होती है पूरे नेटवर्क की एनालिसिस, जिसमें अल्फा सूचकांक, बीटा सूचकांक, गामा सूचकांक वगैरह आता है। तो आज हम लोग केवल सिंगल रूट के बारे में शॉर्ट में पढ़ेंगे और जो अगली क्लास होगी उसमें जो नेटवर्क विश्लेषण का एक जटिल रूप है जिसमें अल्फा, बीटा वगैरह आते हैं, इन सभी को हम लोग अपनी अगली क्लास में डिस्कस कर लेंगे। तो नेटवर्क विश्लेषण है क्या? आप एक शहर में रहते हैं, मान लेते हैं आप लखनऊ शहर में रहते हैं। अब लखनऊ शहर जो है अलग-अलग रास्तों से, मान लीजिए बहराइच है, गोंडा है और आपका चलिए लखीमपुर है, सीतापुर है, इस तरह से अलग-अलग सड़क के रास्तों से ये बहुत सारे अन्य शहरों से आ, जुड़ा हुआ है। तो ये क्या हो गया, पूरा सड़कों का एक नेटवर्क हो गया, रोड्स का एक नेटवर्क हो गया। इसी नेटवर्क की संरचना कैसी है, यानी इस नेटवर्क का स्ट्रक्चर कैसा है और अलग-अलग स्थानों से ये किस तरह से जुड़ा हुआ है, इसकी व्याख्या करना Network Analysis यानी नेटवर्क विश्लेषण कहलाता है। अब देखिए, नेटवर्क विश्लेषण में जैसा कि मैंने बताया दो भाग हो जाते हैं, एक तो सिंगल रूट हो गया। तो चलिए समझते हैं सिंगल रूट को। देखिए, मान लीजिए आप सरकार में किसी पद पे हैं और आपसे कहा जाता है कि सड़क का निर्माण करना है, तो ऐसे में किन दो स्थानों को जोड़ना लाभकारी होगा, इसका आपको फैसला लेना पड़ेगा। मान लीजिए एक स्थान ए है, दूसरा स्थान बी है। अब ये पहाड़ी कोई एरिया है, इनको जोड़ने के लिए मान लीजिए आप जो सड़क बनाएंगे उसकी लागत आएगी सौ रुपए, समझने के लिए सौ रुपए लागत आएगी, और आपको लगता है कि ये सड़क लगभग लगभग पचास साल तक चल जाएगी, यानी पचास साल तक ये खराब नहीं होगी। अब अगर पचास सालों में इस सड़क को बनाने से आपको एक सौ पचास रुपए का लाभ हो सकता है, आर्थिक लाभ जो है, या दो सौ रुपए का लाभ हो सकता है इस सड़क के माध्यम से जो व्यापार वगैरह होगा, तो सड़क को बनाना व्यवहारिक होगा। लेकिन मान लीजिए आपने, क्योंकि पहाड़ी रास्ता है, बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करके सड़क बना दी, पर इसमें जो है केवल बीस रुपए का लाभ आया पचास सालों में, तो क्या है, ये जो आपका डिसीजन है वो गलत हो गया। क्यों? क्योंकि सड़क को बनाने के पीछे का जो उद्देश्य था, जो आर्थिक उद्देश्य था, वो पूरा नहीं होगा। तो जब एक ट्रांसपोर्ट बिल्डर सड़क को बनाएगा तो वो ये देखेगा कि इसमें मेरी जितनी लागत लगेगी उससे ज्यादा राजस्व आएगा या नहीं, यानी इस तरह से सरकार डिसीजन लेगी।
लेकिन ये देखिए इतना सीधा-सीधा नहीं है। याद करिए कि अभी जोशीमठ में जो आ, घर वगैरह हैं उनके धंसने की घटना हुई तो लोग सुप्रीम कोर्ट गए। तो सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि जो लोग थे उनको तो थोड़ा सा मुआवजा वगैरह देने की बात कही, इन्हें आ, अलग जगह पे बसाने की बात कही, लेकिन ये भी माना कि चीन की क्योंकि सीमा लगती है आ, जो हमारा बद्रीनाथ वगैरह का क्षेत्र है उस ओर, तो वहां पर आ, हमारी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सड़क का होना बहुत ज्यादा जरूरी है स्ट्रेटजिक यानी रणनीतिक दृष्टि से। तो यानी कि जब एक रोड बन रही है तो उसमें इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव तो होता ही है, साथ में जैसे रणनीतिक कारक हो गए, आ, इसके साथ ही यानी कि जिसे सामरिक कारक कहते हैं, सामाजिक कारक हो गए, जैसे कि कहीं पे बहुत गरीबी है तो भले ही लाभ ना हो लेकिन सरकार वहां तक रोड बनाएगी जिससे कि वहां पे कुछ सुविधाएं पहुंचे, थोड़ा सा आर्थिक विकास हो। तो आ, जो ये रोड वगैरह बनाने का डिसीजन होता है किसी भी तरह से दो स्थानों को जोड़ने का, चाहे जलमार्ग के द्वारा चाहे वायु मार्ग के द्वारा, ये जो डिसीजन होता है ये आर्थिक कारक पे तो निर्भर ही करता है लेकिन सामरिक और सामाजिक कारक पे भी निर्भर करता है। देखिए कई बार डिसीजन गलत हो जाते हैं, जैसे शेफील्ड से लंदन तक एक रेलवे लाइन बनाई गई 1893 से 99 के बीच में, जिसका इतना लाभ नहीं हुआ। लेकिन जो पनामा नहर है हम सब जानते हैं वो बहुत ज्यादा सफल रही व्यापारिक दृष्टि से। तो अब देखिए यहाँ पर जो फिगर है इसके माध्यम से अभी तक मैंने जो बातें कही हैं वो आपको समझाऊंगा। मान लीजिए आपको जोड़ना है स्थान ए और स्थान बी को। सबसे ज्यादा सही तरीका क्या है? अभी ए और बी को सीधे सीधे जोड़ दीजिए, सबसे कम लागत आएगी, क्योंकि अगर इधर आप मुड़ गए या इधर आप मुड़ गए तो इस तरह से जाने में आपकी ये रोड की कॉस्ट एक्स्ट्रा आ जाएगी, यानी कि लागत बढ़ जाएगी। तो जो सबसे छोटा रास्ता है उसके माध्यम से स्थानों को जोड़ दीजिए। लेकिन आपको पता चलता है जो सी स्थान है इसका रणनीतिक महत्व बहुत ज्यादा है, यानी यहाँ पर सेना वगैरह के पहुंचने के लिए रोड होना ही चाहिए, और सेम यही डी स्थान के साथ भी है। तो अब आपकी रोड कैसे होगी? ए, सी, डी और बी पॉइंट्स को कवर करेगी। फिर आपको पता चलता है कि ई स्थान और एफ स्थान पर जो आर्थिक विकास है वो बहुत कम हुआ है, और अगर यहाँ पर आर्थिक विकास नहीं किया गया तो जो लोग हैं वो विद्रोह करने लगेंगे। तो अब इनका आर्थिक विकास करने के लिए आपको यहाँ पर कुछ व्यापार वगैरह पहुंचाने होंगे। सबके लिए जो बेसिक चीज है वो सड़क तो चाहिए ही होगी। तो ए, ई, फिर आपका सी, फिर डी, फिर एफ और फिर बी, इस तरह से आपकी रोड डेवलप होगी। तो यानी कि कई सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए कनेक्टिविटी को सुनिश्चित किया जाता है, आ, जो परिवहन नेटवर्क है उसका विकास किया जाता है। एक बार फिर से दोहरा देता हूं, जब मैं परिवहन नेटवर्क कह रहा हूं तो रोड के माध्यम से समझा रहा हूं, लेकिन परिवहन के जितने भी साधन हैं, जल हो, वायु हो, वो सभी इसमें सम्मिलित हो जाते हैं।